Very few people know कि डेयरी मिल्क चॉकलेट cadbury का कोई प्रोडक्ट थी ही नहीं, जिसकी मार्केट में कोई नीड ही नहीं थी, उससे कोई कंपनी 24,000 करोड़ कैसे कमा सकती है। फिर भी आज कोई मीठा कहे तो तब सभी को cadbury की डेयरी मिल्क चॉकलेट याद आती है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है आज हमारे देश में वह चॉकलेट सबसे ज्यादा क्यों खाई जाती है? यह बात बहुत कम लोग जानते हैं कि cadbury को लोगों में शराब की लत से मुक्ति दिलाने के लिए बनाया गया था। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि लोगों को इस बात का एहसास ही नहीं हुआ कि cadbury शराब की तुलना में 7% अधिक नशे की लत है। आज भारत में सिर्फ चॉकलेट बेचकर cadbury सालाना 10,000 करोड़ से ज्यादा की कमाई करती है। अब सवाल 70% मार्केट शेयर का है। cadbury किटकैट, मंच, स्निकर्स और अमूल जैसे प्रतियोगी को पीछे रख के यह बाजार पर कैसे हावी है? तो यह कहानी 18वीं सदी की शुरुआत में शुरू होती है। उस समय बाजार में लोग शराब पीना पसंद करते थे। लोगों को शराब पीने की इतनी लत थी कि हर 5 से 10 लोग जो शराब पीते थे मर जाते थे। बाजार में इस चीज को देखकर जॉन cadbury नाम का एक लड़का बहुत हैरान हुआ। वह लोगों के पास गया और उनसे एक बात पूछी कि तुम क्यों पीते हो, और सभी का एक ही जवाब था, पीने के बाद हमें अच्छा लगता है, इसका स्वाद भी पसंद है। ये सुनकर जब जॉन ने मार्केट रिसर्च करी तब उसे पता लगा कि बहुत से लोग हैंगओवर के लिए नहीं बल्कि स्वाद के लिए शराब पीते हैं। उसने लोगों से पूछा, अगर मैं एक और अच्छा ड्रिंक लाऊं तो क्या आप शराब छोड़ने के लिए रेडी हो? और हर जगह से एक ही जवाब मिला, पहले ड्रिंक लेके आओ फिर देखेंगे। और लास्ट में 1824 में जॉन cadbury ने बाजार में हॉट चॉकलेट दूध पेश किया। जब उन्होंने इस ड्रिंक को बाजार में उतारा, लोगों को ये ड्रिंक बहुत पसंद आया। जो लोग दिन में 2-3 बार शराब पीते थे उन्होंने शराब पीना बंद कर दिया और इस ड्रिंक को 2-3 बार पीना शुरू किया। जॉन का कारोबार बहुत अच्छा चल रहा था, लेकिन जॉन cadbury का तीसरा बेटा जॉर्ज cadbury समझ गया कि हम इस हॉट चॉकलेट ड्रिंक का बिजनेस ज्यादा दिनों तक नहीं कर सकते। एक दिन उसने हॉट चॉकलेट बनाकर कुछ देर के लिए रख दी और जब कुछ देर में वापस आकर देखा, हॉट चॉकलेट के नीचे वह कुछ क्रस्ट देखता है। जब वह उस क्रस्ट को ठंडा करके खाने लगा तब उसे यह बहुत टेस्टी लगा और उसे अपना नया प्रोडक्ट मिलता है। उस प्रोडक्ट को आज हम डेयरी मिल्क चॉकलेट के नाम से जानते हैं। cadbury आज भी इंडिया में टॉप लेवल पे है। ईयर 1947 में देश को अंग्रेजों से आजादी मिली और ठीक एक साल बाद cadbury ने भारत में एंट्री करी। जिस समय cadbury ने इंडियन मार्केट में एंट्री करी उस समय cadbury के पास इंडियंस को देने के लिए एक ही चीज थी और वो थी चॉकलेट। कभी सोचा है जब हम डेटोल या लाइफ बॉय के विज्ञापन को देखते हैं पर ना चाहते हुए भी हमें कैसे मान लेते हैं कि इसे इस्तेमाल करके हमारे हाथ पर मौजूद 99.98% कीटाणु खत्म हो जाएंगे। सभी एडवर्टीजमेंट में एक बात कॉमन है, that is doctor. जब भी डॉक्टर हमें कुछ भी सलाह देते हैं हम आंख बंद करके विश्वास कर लेते हैं, तो उनके पास एक अधिकार है जो आम लोगों को नहीं मिल पाता। और अगर ये लोग उस अधिकार के साथ और ये लोग अगर हमें हमारे हेल्थ के रिलेटेड कुछ बताते हैं तो डिफॉल्ट रूप से अच्छा ही होगा। और इसी चीज को मार्केटिंग के संदर्भ में कहा जाता है ऑथोरिटेरियन इन्फ्लुएंस, जो कि cadbury के लिए बड़ा खतरा था। cadbury का प्रोडक्ट एंड मार्केटिंग लाजवाब था, पर प्रॉब्लम उनके प्रोडक्ट में नहीं, मार्केट डायनामिक्स में थी। जब cadbury ने मार्केट एनालिसिस किया तो उन्हें दो चीजें पता चली। First is consumer versus buyer profile. Cadbury के कंज्यूमर्स बच्चे थे पर उनके बायर्स पेरेंट्स थे, so important thing was to convince the parent. And second is factor influencing purchase decision. फिर cadbury ने अपनी दूसरी मार्केटिंग स्ट्रेटजी अपनाई, which was consumption with expansion. उन्होंने दो चीज पे फोकस किया। फर्स्ट is consumers, जिसमें यूथ, Middle age and old age पे भी फोकस किया। And the second is price variants. इसके लिए cadbury ने the real taste of life campaign शुरू किया, लेकिन इस स्ट्रेटेजी का फायदा cadbury के कॉम्पिटिटर्स भी उठा रहे थे। उस समय नेस्ले की एक ऐसी चॉकलेट मार्केट में चल रही थी जिसे लोग cadbury से भी ऊपर प्रेफरेंस देते थे। वो चॉकलेट कोई और नहीं बल्कि मंच थी, जिसका रीजन था कि 5 रुपए की डेयरी मिल्क साइज में छोटी आती थी, वहीं पर मंच की साइज बड़ी थी। तो लोगों का परसेप्शन ऐसा था कि अगर वो पैसे खर्च कर ही रहे हैं तो बड़ी चॉकलेट क्यों ना ले। इस चीज से ओवरकम करने के लिए cadbury ने अपनी नई चॉकलेट लॉन्च करी जिसका नाम था पर्ल। cadbury कंपनी नहीं बल्कि एक ब्रांड का नाम है। कंपनी का रियल नेम है मोंडेलेज। cadbury मार्केट में रूल कर रही थी, लेकिन अचानक कुछ ऐसा हुआ कि एक टाइम का उनका रेगुलर कस्टमर बेस इनसे नफरत करने लगा। 2003 में ठीक दिवाली से एक महीने पहले Food and Drug Administration department में कॉल आता है कि हमारी cadbury में से इंसेक्ट मिले हैं, और ये न्यूज सारी मीडिया में फैल गई, जिससे cadbury को बहुत बड़ा नुकसान हुआ और उनकी 30% सेल्स डाउन हो गई। ये होने का रीजन cadbury के पैकेजिंग में था, क्योंकि वो पेपर पैकेजिंग में आती थी और होलसेलर्स और रिटेलर्स ने ठीक से स्टोर नहीं किया, जिसकी वजह से यह सब हुआ। जिसके लिए उन्होंने एक नई स्ट्रेटजी अपनाई, कस्टमर बिफोर कंपनी। 40% मार्केटिंग का बजट बढ़ा के एड कैंपेन शुरू किया और जिसमें अमिताभ बच्चन को एज ए ब्रांड एम्बेसडर लिया। शुभारंभ, मीठे से कुछ मीठा हो जाए से लेकर मीठे वर्ड पर लोगों की साइकोलॉजी को कैप्चर किया। जिसके पास 100 रुपए है उसके लिए भी cadbury के पास प्रोडक्ट है, और जिनके पास 500 रुपए है उनके लिए भी cadbury के पास प्रोडक्ट है। Now it's time for the business lesson. First is understand the power of domino effect. Second is purposefully identify the buying roles. Third is customers really don't know what they actually want. Even today, Cadbury is dominating the Indian chocolate market. So I hope you guys like this case study. Stay tuned for the next one.
हाथ बढ़ाओ, व्यापार बढ़ाओ।
हाथ बढ़ाओ, व्यापार बढ़ाओ।
Download Faidepro now.
Download Faidepro now.